में एक अहम खबर की ओर रुख करेंगे जाने से पहले। आज आधार और पैन को लिंक कराने का आखिरी मौका है। अगर आधार और पैन नहीं लिंक कराया तो आपको दोगुना टैक्स देना होगा। चलिए इस पर तमाम डिटेल्स हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी दे रही हैं।
बिल्कुल, आज 31 मई है और आज पैन और आधार को लिंक कराने की आखिरी तारीख है। और हम आपको बता दें कि आ, अगर आज भी आपने अपने आधार और पैन कार्ड को लिंक नहीं कराया है तो आपको सेक्शन 206 डबल ए और 206 डबल सी के तहत अब आपका टैक्स डिडक्शन और टीसीएस कटेगा, यानी कि दोगुना कटेगा। आसान भाषा में बात करें तो pan aadhaar link नहीं कराने पर अब आपको दोगुना टैक्स देना पड़ेगा। हम आपको बता दें कि जिन्होंने भी अपना आधार और पैन 1 जुलाई 2022 से 30 जून 2023 के बीच लिंक करवा दिया होगा तो उनको तो कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई जुर्माना भी नहीं भरा भरना पड़ा होगा। लेकिन अगर आप उसके बाद यानी कि 30 जून 2023 के बाद जब भी किसी ने भी आधार और पैन लिंक करा होगा तो उनको पेनाल्टी के साथ देना पड़ रहा होगा। करीब हज़ार रुपए का जुर्माना यहाँ पर लग रहा है। अगर आप आज भी लिंक करवाते हैं तो आपको यहाँ पर हज़ार रुपए का जुर्माना देना ही पड़ेगा। और अगर आज भी आपने नहीं करवाया तो फिर अब इसके बाद टैक्स विभाग की तरफ से सख्ती हो रही है और अब आपको दोगुना टैक्स भी देना पड़ेगा। अब आपको बता दें कि इस तरह की सख्ती इस वजह से भी हो रही है क्योंकि बार बार डेडलाइन बढ़ाने के बावजूद 29 जनवरी 2024 तक का अगर डेटा की बात करें तो तभी भी 11 करोड़ से ज़्यादा पैन कार्ड अभी भी आधार से लिंक नहीं है और अभी भी काफ़ी लोग उसको लिंक कर रहे हैं। तो ध्यान रखिए 31 मई आज आखिरी तारीख है आपके पास। तरीका बेहद ही आसान है। अगर हम आपको स्टेप वाइज बताएं, आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि आपको income tax India e filing dot G O V dot in की साइट पर जाकर ये पूरा प्रोसेस फॉलो करना है। आपके फ़ोन नंबर, आपका नाम, आपका आधार कार्ड वहाँ पर मेंशन करना है और उसके बाद आपके पास ओ टी पी आएगा। उस ओ टी पी के ज़रिए आप उसको वैलिडेट करिए और उसके बाद आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको हज़ार रुपये का जुर्माना भी देना पड़ सकता है। तो अभी तो फिलहाल अगर आप कर रहे हैं तो पेनाल्टी कम है, लेकिन अभी भी अगर आपने नहीं किया तो फिर आपको दोगुना टैक्स भरना पड़ेगा।